अगर आप इस चानल पे नए हो तो इस चानल को सिब्सक्राइब करे और विडियो को लाइक करे डाइना और रोमा अपने सहपाथियों के साथ एक आविस्मरण ये साहसिक याध्रा पर निकले जब उनके स्कूल में खनी जंगल में पिकनिक का आयोजन किया बच्चे अपनी जिग्यासा और खोज की भाबना से लेस होकर जंगल की हरी भरी दुन्या में प्रवेश कर गए जैसे ही ये जंगल में गेहराई तक गए डाइना और रोमा ने चारों और लहराती रंग बिरंगी दुपियों जीवन फूलों को देखा और विदेशी जानवरों की दूर की आवाज़े सुनी उनके अनिभवी मार्ग गर्शिकों ने चात्रों को पारिस्थिति की तंथिके नाज़िक संतिलन के बारे में सिखाते हुए वनस्पतियों और जीवों के बारे में ज्यान साज़ा पिया दोपहर के भूजन का आनंद एक शांत नभी के किनारे लिया गया जहां क्रिस्टल साफ पानी आसपास की हरियाली को प्रतिविदिक करता था पिकनिक के बार बच्चे शेक्षिकी गतिविदियों में लगे हुए थे जैसे विद्विन पॉदू की पहँचान करना और जानवरों के पैरों के निशान पर नज़र रखना रोमा ने अपनी सहसिक भागना के साथ प्रक्रति खोजी शिकार में समूग का नित्रित्व किया और अपने दोस्तों को विशिष्ट पते फूम और कीडे खोजने की चुनौती दी हने जंगल में बिताया गया दिनना प्रेवर मज़ेदार था बलकि एक नूलवान सीखने का अनुभब भी था जो प्राकृतिक दुनिया के प्रति गहरी सराहना को बढ़ावा देता था डाइना और रोमा प्रकृति के प्रति नए प्यार के साथ जंगल में अपनी रोमान्चक साहसिक यात्रा की यादे लेकर स्कूल लोटी जैसे जैसे दिन चर्का गया हनी जंगल में डाइना और रोमा के साहसिक कार्य में अप्रत्याशित मोडा गया वे जंगल की गेंटराई में जाने वाले एक छिपे हुए रास्ते पर ठोकर खा गए और उनकी जग्यासा उनकर हावी हो गई अपने शिक्षकों की अनुमती और अपने अनुभवी टूल लीडर के मार्ग दर्शन से उन्होंने इस अग्यात क्षेत्र का पता लगाने का फैसला किया रास्ता उन्हें एक रहसे में जगह कर ले गया जहां एक छोटा सा ज़ड़ना एक शांग तालाव में के रहा था विश्य मंगों अप्था और समूंग ने ठंडे साफ पानी में ताज में हड़े लगाने का फैसला किया जंगर वन्यजीवन की आवाज से जीवन्ख था और बच्चों को ऐसा महिसूं सो रहा था जैसे वे किसी जादू एक शेत्र में प्रवेश कर गए हूँ जैसे ही उन्होंने अपनी यात्रा जारी रखी रोमा की देज नजर ने पेडों पर बैठे एक दुरलब और रंगीन पक्षीदे देखा डाइना अपने केमरे से लेस होकर इस मायावी प्रानी की एक तस्वीर हीचनी में काम्याब रही जिससे उनके साहसिक कार्य में एक दुरलब और खिमती स्नैप्शॉट जो गया सुरज डुदने लगा जिससे जंगल पर नारंगी और गुलाबी रंग छा गया केमपसाइट पर वापस जाने का समय हो गया था लेकिन बच्चे अपनी अप्रत्याशित खोजों के लिए उपलब्दी और आश्चरे की भागना में सूस करने से खुद को नहीं रोग सके हने जंगल में स्कूल पिकने के एक साहसिक कार्य से कहीं अधिक बन दोई यह प्राकृतिक दुनिया की सच्छी खोच थी जिसके बारे में डाइना और रोमा और उनके दोस्त आनेवाले वर्षों में बात करेंगे इसने उन्यों प्रकृति के प्रती जिनून और रोमांच के प्रती प्रेम जगाया जो जीवन हर उनके साथ रहेगा